आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस तरीके से मास्क लगा हुआ सेमी फॉंडंट के किस तरीके से बनाया जाता है इसके सारे टिप्स और ट्रिक्स मैं आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ति ये वीडियो भी आपके लिए बहुत यूसफूल होने वाली है वीडियो को कर दीजे लाइक और चैनल को कर दीजे सस्क्राइब अब हम यहाँ पर फेस पर मास्त लगा हुआ है इस तरीके का एक सेमी फॉंडंट केक देख रहे हैं उसके लिए मैंने यहाँ पर एक केक 7 इंचेस के फॉंडंट लिया है और थोड़ा सा फॉंडंट में इसमें से निकाल लूँगी और जितना चाहिए उतना में पास में रखूंगी बाकी का फॉंडंट फिर से हम कवर करके रख देंगे ताकि यह ड्राइन ना हो एक स्ट्रॉ का फॉंडंट में यहाँ पर क्लीन रैप में रैप करके प्रॉपर डेबे में रख दूंगी और जितना मुझे चाहिए उतना मैंने यहाँ पर निकाल लिया है अभी स्काय फॉंडंट को मैं हातों से अच्छे से मसलने वाली हूँ ताकि यह अच्छे से मिक्स हो जाए और हातों की गर्मी से इसके अंदर जो बटर या जो भी ओल फैक्टर होता है वो रिलीज होता है और इसकी स्मूधनेस बढ़ती है शाइनिंग बढ़ती है इसलिए इसे हातों से एकदम अच्छे से मसलना है मिक्स करना है और इस तरीके से मिक्स करने के बाद में अब मैं इसे रेक्टैंगल शेप में रोल करने वाली हूँ याने की रेक्टैंगल शेप में बेल लूँगी और फिर बाद में इसे प्रॉपर शेप में हम कट करने व पर आइसिंग शुगर या कॉन फ्लोर किसी भी चीज का इस्तमाल नहीं किया है मैं इसे सिलिकॉन मैट पर बेल रही हूं और फॉंडन जो है प्रॉपर कंसिस्टंसी पर है तो यह चिपक नहीं रहा है तो जरुवत नहीं है इसलिए मैंने यहां पर इन दोनों में से भी किसी चीज का इस्तमाल नहीं किया है जिस साइज का हमें केक बनाना है वो टीन हमेशा अपने पास रखे और उसके उपर यह फॉंडन रखे उसके साइज का ही हमें बनाना होता है तो उस तीन पर मैं यह रेक्टैंगल शेप रखके देखूंगी क्योंकि मुझे फेस पर कवर होन करते हों ताकी मैं प्रॉपर स्ट्रैट लाइन कट कर सकूं और मैं यहाँ पर पर जैसे पेन कटर भी कहते है इसका इस्तमाल कर रहे हो आप के पास अगर यह नहीं है तो आ पी craving का इसेर्ण कर इसे cotton, सिलीकोन मैट पर हमें एकदम हलके से किसी इस से दलीप कोश्च और। पर शेप में बना ले तो मैं यहां पर इसे प्रॉपर रेक्टैंगल शेप में कट कर रहे हूं और यह अलमुस्ट रेक्टैंगल शेप में कट होके रेडी है अब मैं इसे उपर जो है स्ट्रिप्स होती है हमारे मास के उपर तो वो स्ट्रिप्स में यहां पर बना लूँगी यहाँ पे हमें कम से कम 3 strip यहाँ पे लगने वाली है कुछ इस तरीके से strip मैं यहाँ पे लगाने वाली हूँ कट करके तो अब वो strips हम बना लेंगे अब अगिन मैंने यहाँ पे blue color का fondant ले लिया है उसे मैं अच्छे से bell लूँगी और लंबा कर लूँगी ताकि उसकी जो विर्थ है यानि कि उसकी जो चोड़ाई है हमारे मास की जितनी चोड़ाई जितनी होनी चाहिए ताकि उतनी लंबी हम strips यहाँ पे कट कर सके तो यहाँ पे मैं इसे एक बार मैंने मास के उपर रखके देख लिया कि उतनी लंबी है या नहीं है नहीं है तो मैं इसे अभी फिर से थोड़ा सा और जादा बेल रही हूँ ताकि यह उतनी लंबी हो जाए और मैं उसकी उतनी लंबी वाली strips कट कर सकूँ अब यहाँ पे मैंने इसे properly roll कर लिया है और अब मैं इसकी strips कट करने वाली हूँ तो यहाँ पे मैंने fondant को roll करने के बाद मैं steel की scale ली है इसे मैं 2-3 या जितनी इसमें strips बनेंगी पहले उतनी कट कर लूँगी फिर हम mask के उपर रख के देखेंगे कि हमें 3 या 4 strips कितनी इसमें हम edges कर सकते हैं तो इस तरीके से scale की help से मैं यहाँ पे एकदम straight जो है cutting कर रहे हूँ और strips बना रहे हूँ अब इस roll की हुए fondant में जितनी strips बन जाएगी उतनी strips मैं यहाँ पे बना लूँगी और फिर हम देखेंगे कि mask के उपर 3-4 कितनी strips edges होती है उस हिसाब से हम इसके उपर जो strips अच्छी लग रही है एकदम proper cutting हुई है उनका हम यहाँ पे इस्तमाल करने वाले है strips तो यहाँ पे cut होके ready है अब हमने जो rectangle shape का mask cutting किया था वो mask ले लेंगे और उसकी विर्थ देखेंगे जितना लंबा हमारा mask है उतनी लंबी हमारी strips होनी चाहिए तो उस हिसाब से यहाँ पे मैं strips place करके देखूंगी कि कितनी strips इसमें adjust हो रही है क्योंकि इसमें same gap होना चाहिए तो यहाँ पे हमें तीन ही strips लग रही है तो तीनो strips को मैंने side में रख दिया है जो अच्छी से cutting की गई है वो तीनो strips मैंने यहाँ पे ले लिये अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ले रही हूं और brush की help से मुझे जहाँ strips चिपकानी है वह तो है same gap रहे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैं इसे place कर रहे हूं फिर मैं देखूंगी के कहां पे मुझे थोड़ा सा पानी लगा कि इसे चिपकाना है तो बस मैंने measurement ले लिया है और अब मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी लगा रही हूं और जहां मैंने पानी लगा है वहाँ पे मैं यह strips चिपकाती जा रहे हूँ कुछ इस तरीके से जानबुच के strips को मैंने थोड़ा लंबा रखा है ताकि हम इसे बाद में कट कर सकते लेकिन छोटी हो गई तो यह अच्छी नहीं लगती है तो थर्ड strip भी मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से चिपका लूँगी तो टोटल हमें इस rectangle के उपर तीन strip लगी है अब तीनो strips को मैंने हलके से दबा दिया है ताकि यह नीचे proper चिपक जाए अब यह चिपक गई है अब यह side का जो extra portion है मैं यहाँ पे exacto knife से कुछ इस तरीके से cut कर लूँगी ताकि यह proper rectangle shape हमारा लगे और यह strips उस पर जूड़ी हुई है कुछ इस तरीके से दिखना चाहिए तो यहाँ पे देखिए सारे sides के extra portion मैंने कुछ इस तरीके से exacto knife से cut कर लिए है जो हम face mask लगाते है अगर आपने gore से देखा होगा तो यह जो plits होती है इसको stitching line साइट से दिखती है कि यह stitch करके जुड़ाई हुई कई है कुछ ऐसा दिखाया जाता है तो इसके लिए मेरे पास यहाँ पे कुछ इस तरीके का tool है उसका मैं इस्तमाल कर रहे हूँ और हलके हलके से उसे प्रेस करते हुए linings दिखा रहे हूँ यानि कि यह stitch की हुई नजर आए stitch करके हमने इसे joint किया है कुछ इस तरीके से effect देने के लिए मैं इस tool का इस्तमाल कर रहे हूँ तो इस तरीके से कुछ dot dot इसके उपर बन जाएंगे तो ऐसा लगेगा कि यह stitch की हुई है strips को मैं इसे प्रेस करते हुए बना रहे हूँ तो strips के उपर linings तो आ रही है लेकिन extra portion side में निकल चुका है तो इसे भी हम exacto knife से cut कर लेंगे और again proper rectangle shape का में इसे बना लेंगे इस तरीके से stitching line देने से इसका एकदम realistic look आएगा कि यह हाँ सच में stitch करके यह plates लगाई गई है तो यहाँ पर यह mask जो है ready हो चुका है इसकी strips जो है side की वो हम बाद में बनाएंगे तो इस तरीके से मैं इसे थोड़ा सा dry होने के लिए side में रख दूंगी और अब मैंने यहाँ पे black color का fondant लिया है face पे उपर जो हेर होते है वो हेर दिखाने के लिए यहाँ पे इस fondant का मैं इस्तमाल कर रहे हूँ अब इसे मैं हातों से एकदम अच्छे से muscle रही हूँ और muscle ने के बाद में इसकी shine जो हे थोड़ी सी बढ़ जाती है और अब मैं इसे जो हे लंबा roll कर रहे हूँ कुछ इस तरीके से इसे मैं roll कर लूँगी पतला से मैं यहाँ पे roll कर रहे हूँ इसे roll करने के बाद में जिस team के size का हमने cake बना है वो team again मैंने ले लिया है और उसके उपर इस तरीके से रखके मैं थोड़ा सा half circle सा बनाऊंगी ताकि यह जो बाल है प्रॉपर थोड़े से half circle में लगे हुए मुझे दिखाने है उपर से कि उपर से यह लगे हुए है और हमारे cake का जो circle shape है भी आना चाहिए इसलिए मैंने इस तरीके से इसे cut कर लिया है और अब मैं थोड़ा थोड़ा सा fondant cut करके बालों का shape इसका दिखाने वाली हूँ तो यह proper cut हुआ है या नहीं हुआ है यह again मैं तीन लूँगी और तीन के उपर रख्ये में इसे check करने वाली हूँ कि यह proper cut हुआ है या नहीं हुआ है तो देखिए मैंने यह आपर तीन का अगेन measurement ले लिया है तो यह तीन का थोड़ा सा जो है बाहर की side में पोर्शन जा रहा है तो अगेन मैं इसको थोड़ा सा cut कर लूँगी इसी के shape में या इस तरीके से देखिए फिर मैंने डबा जो है उसी fondant के उपर रख दिया है और अगेन उसे में थोड़ा सा छोटा cut कर रहे हूँ पहले जो cut किया था वो हमने बड़ा cut किया था इसे तरीके से measurement लेके आपको shapes बनाना होता है ताकि जब हम इसे cake के उपर place करें तो ये proper size में लगे और छोटे बड़े होने के वज़े से अगर एक बार हम cake के उपर ये shapes place कर देते हैं तो हम इसे remove नहीं कर पाते हैं क्योंकि हम ये semi fondant cake बना रहे हैं याने कि cake के उपर हमारी cream लगी हुए है अगर cream के उपर अगर fondant place करते हैं तो fondant cream को चिपक जाता है अब ये proper shape में cut हो चुका है अब मैं यहां पर हलके हलके से exacto knife से थोड़ा थोड़ा सा triangle shape यहां बीच बीच में cut कर रहे हूं ताकि ये बालों की तरह लगे कुछ ऐसे आपको भी cut कर लेना है बीच बीच में आपको ऐसे ही triangle shape cut कर लेने है छोटे बड़े triangle shape में ही यहां पर cut कर रहे हूं ताकि ये बालों की तरह लगे जितना हमने ये black portion cut किया है उतनी सारी sides में नीचे की और इस तरीके के cut हमें लगा लेने है कुछ छोटे कुछ बड़े ताकि बाल जो है uneven होते है कोई छोटे कुछ बड़े तो उसी तरीके से में यहां पर cut लगा रहे हूं और इने बालों का effect दे रहे हूं थोड़ा सा तो यहां पर मैंने आदे से जादा जो है बालों में इस तरीके से cut लगा लिये है देखिए कट लगाने के बाद में हलका सा हमें exacto knife से इनके बीच में gap ready करना है ताकि ये बाल जो है थोड़े से अलग-अलग नजरा एक दूसरे से चिपके हुए ना नजरा इसलिए बीच-बीच में इसे हमें इस तरीके से cut करना है और थोड़ा सा gap इनके बीच में बनाना है तो यहाँ पर बालों को कुछ इस तरीके से cut लगाते हुए पूरे बाल मैंने यहाँ पर ready कर लिये है अब mask हमने बना लिया, hair हमने बना लिया, अब हम eyes बनाने वाले है उसके लिए again मैंने black fondant लिया है और इसे मैं roll कर लूँगी और यहाँ पर इसे मैं nozzle की help से eyes cut कर रही हूँ तो यहाँ पर आपको check करना है कि छोटी eyes, बड़ी eyes कौन सी अच्छी लग रही है तो उस तरीके से आप nozzle का इस्तमाल कर सकते हो तो यहाँ पर मैंने एक eyes बड़ी nozzle से cut कर ली है और एक eyes में छोटे nozzle से cut कर रही हूँ और दोनों भी मैं cake के tin के उपर रखके place करके देखूँगी कि कौन सी eyes जादा अच्छी लग रही है तो यहाँ पर मुझे छोटी eyes जो है वो proper लग रही है तो अगेन मैं और एक छोटी eyes यहाँ पर बना रही हूँ तो ऐसे मैंने total two eyes यहाँ पर बना ली है अब मैं यहाँ पर eyes के उपर जो eyebrow होते है वो हमें cut करने है तो eyes को मैंने again black fondant के उपर रखा है और उसी के side में निशान बना कर मैं eyebrow का shape दे रही हूँ याने के exacto knife से उसे पहले shape दे कर बाद में उसकी cutting कर रहे हूँ कुछ इस तरीके से तो यहाँ पर यह एक eyebrow यहाँ पर बनके ready हो चुकी है इसे मैं अब cut करके बाहर निकाल लूँगी और इसे भी अब मैं teen के उपर place करके देखूंगी क्या यह proper लग रही है इसी तरीके से दूसरी eyebrow भी हमको बना लेना है दोनो eyebrow जो है बनके ready हो चुकी है और देखिए जैसे हम इसे place करेंगे वैसा angry face थोड़ा सा अलग-अलग face हम इसे place करके बना सकते है अब हम यहाँ पर जो mask हमने बनाया है उसकी strips बना लेंगे उसके लिए मैंने यहाँ पर white fondant लिया है उसे properly muscle के मैं यहाँ पर उसे roll कर रहे हूँ और यहाँ पर मैंने इसे लंबा roll कर लिया है और अब मैं यहाँ पर इसकी लंबी strips बना रहे हूँ 2 strips हमें यहाँ पर बनानी है एग्जक्टो नाइप से cut करते हुए कुछ यहाँ पर इस तरीके से मैं लंबी 2 strips यहाँ पर बना रहे हूँ दोनों strips को cut करके मैंने यहाँ पे side में रख दिया है अब हमने जो eyes के ball बनाए थे उसके नीचे proper eyes का shape हमें बनाना है तो वो जो eyes के balls हमने बनाए वो मैं यहाँ पे ले रहे हूँ और proper इसे जो है पत्ती के shape का थोड़ा सा जो हो जिस तरीके से हमारी eyes होती है उस shape की मैं यहाँ पे marking करके यहाँ पे वो shape कट कर ले रहे हूँ तो exacto knife से proper मैंने eyes की तरह इसे cut कर लिया है कुछ इस तरीके से यह दिख रहा है proper हम eyeball को center में रख के देखेंगे अब यह eyes जो है properly बन चुकी है ऐसे ही same दूसरी eyes भी मैं यहाँ पे बना लूँगी दोनो eyes के shape जो है cut के ready हो चुके है एक उपर एक रख के मैं इने check कर रहे हूँ कि यह proper दोनों same लग रहे है या नहीं ऐसे आपको भी check कर लेना यह दोनो eyes जो है same लग रही है shape में तो यहाँ पे eyes हमारी ready है अब मैं यहाँ पे इसे पानी की help से center में जो eyeball है हमारा वो चिपका लेंगे eyes के उपर तो हलका सा पानी मैंने यहाँ पे लगा लिया है और eyeball को चिपका लिया और हलका सा यहाँ पे press करते हुए मैं इसे चिपका लोगी तो ऐसे ही दोनो eyes को मैंने यहाँ पे पानी लगा के चिपका लिया है अब यहाँ पे मैं white color ले रही हूँ gel color मैंने यहाँ पे लिया है eyes के अंदर छोटा सा जो eyeball के अंदर एक छोटा सा white color का dot अपको दिखता होगा तो वो हम यहाँ पे देने वाले है eyes के अंदर उसके लिए मैंने यहाँ पे gel food color लिया है अपको gel food color ही fondant के उपर इस्तमाल करना है Então थोड़ा सा gel food color मैं यहाँ पे प्लेट में निकाल लेती हूँ gel color मैंने यहाँ पे प्लेट में थोड़ा सा ले लिया है बहुत कम हमें लगने वाला है और यहाँ पर मैंने zero number का brush लिया है zero number के brush से ही हमें eyes के अंधर जो है ball बनाना है जोटा सा अब मैंने यहाँ पर brush के उपर हल्का सा white gel color लगा लिया है उस gel color को eyes के जो black center है उसके side के corner में हल्का इसे white dot में दे रहे हूँ कर साइड में रखा था उसको मैंने उल्टा कर लिया और उसकी बैक साइड से हमने जो स्टिप्स बनाई है वो हमें यहां पर चिपका लेनी है दोनों साइड से एक एक स्टिप्स तो यहां पर अगेन मैं ले रही हूँ थोड़ा सा पानी और पानी को मैं ब्रश की मास्क के कॉ यहां पे इसे हलका सा हम सूखने देंगे इसे मैं थोड़ा सा सीधा कर देती हूँ और अब इसे थोड़ी देर सूखने के लिए छोड़ देंगे जब तक कि मास थोड़ा ड्राय हो जाता है हम यहां पे नोज बना लेंगे नोज बनाने के लिए अगेन मैंने वाइट फॉंड शेप हमें बनाना है उपर से भी हलका सा मैं यहां पर इसे प्रेस कर रहे हूं और अब यह नोज की शेप में बनके रेडी हो चुका है नीचे से नोज प्रॉपर दिखाने के लिए बॉल टूल की हल्प से आप छोटे से दो सरकल नोज के नीचे बना सकते हो या तो आपके पास अगर बॉल टूल नहीं है तो पेन की बैक साइड से भी आप यहां पर थोड़ा सा सरकल शेप नीचे की साइड से दो बना सकते हो अब एक एक करके सारी चीज़ें हम केक के उपर एकदम धीरे से प्लेस करने वाले हैं तो सब में पहले मैं यहां पर जो हमने हेर्स बनाए थे वो हेर्स यहां पर केक के उपर प्रॉपर शेप में धीरे से प्लेस कर रहे हूं hairs को cake के उपर place करने के बाद में हलके से मैंने इसे दबा दिया है ताकि ये cream के उपर चिपक जाए अब हम इसके उपर eyes place करेंगे तो एकदम center में दोनों sides में बराबर gap रहना चाहिए इस तरीके से मैं यहाँ पर eyes जो है place कर रही हूँ एक eyes को मैंने हलके से properly place कर दिया है और दूसरी भी eyes बीच में gap रखते हुए है same ऐसे ही मैं यहाँ पर place कर लूँगी अब eyes के बाद बारी आती है eyebrow की तो इसके उपर हम eyebrow भी properly place कर लेंगे दोनो eyes के eyebrows के बीच में same gap होना चाहिए properly इसे place करना है क्योंकि cream के उपर एक बार fondant place करने के बाद हम इसे उठा नहीं सकते इसलिए हमें properly ध्यान रखते हुए सारी चीज़े एके करके place करना है अब हम यहाँ पे nose place कर लेंगे तो दोनो eyes के center में मैंने यहाँ पे nose भी place कर लिया है अब हमने जो mask बनाया है वो हम यहाँ पे place करेंगे एकदम धीरे से हमें इस mask को उठा के nose के उपर properly place करना है तो कुछ इस तरीके से एकदम धीरे से मैं यहाँ पे half nose को cover करते हुए यह mask भी यहाँ पे place कर रहे हूँ तो beautiful सा हमारा mask से cover face जो है बनके ready हो चुका है इसी तरीके से आप भी हमेशा mask पहने और mask पहन कर अपने आपका करोना से बचाओ करे साथ ही में अपने family को बचाए और देश को भी करोना के फैलाव से बचाए आपको यह cake कैसा लगा मुझे नीचे comment box में comment करके जरूर बताना और यह cake और मेरे tips और tricks आपको अच्छे लगे तो पीस वीडियो को कर दीजे like चैनल को कर दीजे subscribe साथ ही में मेरा और एक चैनल है उसकी link में नीचे description box में दे दूंगी उस चैनल पे भी आपको जल्दी बहुत सारी useful tutorials देखने मिलेंगे तो फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ तब तक मास्त लगाईए खुद को स्वस्त रखिए अपने परिवार को स्वस्त रखिए क्योंकि भाई जान है तो जाहान है कर दो जाहान है